Hello friends, good morning. कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। मैं भी अच्छी हूँ। और अभी टाइम हो रहा है पौने दस और खाना मैंने बना लिया है, मतलब सब्जी बना ली है। टीना भी उठ गई है तो उसको नाश्ता वगैरह भी करवा दिया है। तो आज मैं करने वाली हूँ यहाँ पर क्लीनिंग। और देखो कितना ऐसे पूरा फैला हुआ पड़ा है और काफ़ी टाइम से क्लीनिंग नहीं हुई है यहाँ की, क्योंकि थोड़ा सिलाई का काम आ, आता रहता है तो मैं वो कर लेती हूँ, तो इसमें थोड़ा टाइम नहीं दे पाई हूँ। वैसे मैंने ये वाला कर लिया था, लेकिन मैंने वीडियो शूट नहीं किया था, अभी किया था थोड़े टाइम पहले। आ, लेकिन अभी मैं इसको फिर से करने वाली हूँ। पहले आज ये करूँगी, कल ये करूँगी, तो जितना होता है मैं आज कर करूँगी। और फिर वीरू को भी मुझे लेने जाना है, रोटी बनानी है, सब्जी मैंने बना दी है, आटा मैंने लगा के रखा है ढक के, और सब्जी मैंने बना दी है। एक मिनट में दिखाती हूँ आपको। तो सब्जी मैंने बना दी है, पनीर की सब्जी बनाई है। और काफ़ी भूख लग रही थी तो थोड़ा बहुत मैंने नाश्ता भी कर लिया है, चावल बनाए हैं, तो नाश्ता नहीं बनाया था, चावल बनाए हैं तो पनीर के साथ में थोड़े से चावल मैंने खा लिए। तो थोड़ा सा मैंने नाश्ता कर लिया है, क्योंकि खाली पेट कौन काम भी नहीं होगा, और मेरे को जब भी पेट में कुछ नहीं होता ना तो चक्कर आने लगते हैं। तो मैंने नाश्ता कर लिया है, टीना को भी थोड़ा सा करवा लिया है। वैसे उसको दूध दे दिया था तो अभी वो दूध अपना पूरा कर, कर लिया है उसने। तो अभी वो खेल रही हैं, दूसरे मोबाइल देख रही हैं, खेल रही हैं। तब तक मैं क्या करती हूँ, ये क्लीनिंग स्टार्ट कर देती हूँ। वैसे वो परेशान करने वाली हैं, मैंने सोचा था वो जब तक सोएगी तब तक कर लूँगी, लेकिन ऐसा नहीं होने वाला है, मैं अभी कर, करना ही पड़ेगा मुझे। तो चलिए जल्दी से करती हूँ। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, और प्लीज़ वीडियो पूरा देखिएगा, फिर आप लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
और यहाँ पर मैं जो भी सारा सामान है वो सबसे पहले नीचे उतार लूँगी, फिर बाद में जाले वगैरह साफ़ करूँगी। और जब भी मैं क्लीनिंग करती हूँ ना, इतना सारा सामान हो जाता है ऊपर, कुछ भी ऐसे उट पटांग सा पड़ा रहता है। लेकिन जब क्लीनिंग करती हूँ तो मैं अच्छे से रखती हूँ, पर पता नहीं फिर जब नीचे लेते वापस उस ऊपर रखते तो कभी मैं मेरे हस्बैंड ऐसे लेते रहते तो वो ऐसे ही रख देते हैं, तो फिर ऐसा ऐसी हालत हो जाती है वापस से। तो अभी काफ़ी टाइम हो चुका था मैंने क्लीनिंग नहीं किया था, क्योंकि थोड़ा सिलाई का काम अच्छा चल रहा था, उसकी वजह से थोड़ा टाइम नहीं मिल रहा था, तो मैंने रोक दी थी सिलाई, मतलब सिलाई नहीं क्लीनिंग रोक दी थी। तो अभी आज थोड़ा टाइम था मेरे पास, तो मैंने कहा ये कर देती हूँ।
और आपको मेरी आवाज़ में कुछ फ़र्क दिख रहा होगा तो मुझे सर्दी हो रखी है, इतनी तेज़ हो रखी है ना कि दो दिन से मुझे कोई भी वीडियो एडिट करने का मन नहीं कर रहा था और अभी भी नहीं था, लेकिन फिर भी मैंने सोचा कि तीन चार दिन हो गए मेरा व्लॉग नहीं जा रहा है तो इसको मैंने एडिट करके रखा था तो मैंने कहा इसी को मैं अपलोड कर देती हूँ वॉइस ओवर करके। वॉइस ओवर करने की इच्छा भी नहीं हो रही थी क्योंकि पूरा गला ऐसा बैठ रखा है और जितना बोलती हूँ ना इतना पूरा मतलब ऐसे मुँह सूख जाता है तो मतलब बोलना भी बहुत मुश्किल हो रहा है और सर भी काफ़ी ज़्यादा फट रहा है तो उसकी वजह से मैं वीडियो एडिट नहीं कर पा रही थी, एडिट करके रखा था लेकिन वॉइस ओवर नहीं कर पा रही थी। लेकिन अभी थोड़ा टाइम मिला था, हस्बैंड भी बाहर गए, बच्चे भी बाहर गए, तो मैंने सोचा कि मैं थोड़ा कर ही देती हूँ, थोड़ा टाइम भी मिला है और हो जाएगा, धीरे धीरे करूँगी तो शायद हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने सारा सामान नीचे उतार दिया है और सारा सामान मैंने देख देख के उतारा है क्योंकि कुछ दवाइयाँ वगैरह भी रखी होती है ऊपर जब मेरे हस्बैंड लेके आते हैं मेरे लिए या उनके लिए, क्योंकि वो मेडिसिन होती है और सिरप सिरप तो नीचे ही रखते हैं बच्चों का, लेकिन हमारे लिए जो आती है मेडिसिन वो ऊपर रखते हैं क्योंकि वो काफ़ी हाई पावर की होती है और कई बच्चे खाना लेना उसकी वजह से वो ऊपर ही रखते हैं। तो थोड़ा बहुत निकला था दवाई क्योंकि कभी कभार हम लोग एक दो लेते हैं फिर वो रह जाती है पीछे की तो वो ऊपर ही रह जाती है। तो उसकी वजह से मुझे जो भी सारा सामान होता है सारा देख देख के निकालना पड़ता है। तो इसी वजह से मैंने सारा देख के निकाला है, कौन सा ऊपर रखना है कौन सा नीचे रखना है। और वीरू अभी स्कूल गई हुई है तो अभी वो खेल रही है टीना, तो जल्दी से मैं कर देती हूँ क्लीनिंग। और झाड़ू मैंने लगा दिया है और जहाँ गैस वगैरह पड़ा रहता है ना उधर थोड़ा ज़्यादा ही गंदा होता है क्योंकि जो भी तेल वगैरह होता है वो ऊपर जाके चिपक जाता है, तो उधर मुझे गीले कपड़े से साफ़ करना ही रहता है। तो पहले मैं झाड़ू सारा निकाल के जाले वगैरह साफ़ कर लेती हूँ, फिर बाद में मैं पोछा लगा दूँगी ताकि वो जो भी चिकनाहट है, थोड़ा धूल मिट्टी जो चिपक गया है वो निकल आएगा। तो चलिए जल्दी से कर लेती हूँ। और मैंने बाहर YouTube पे गाने लगा रखे हैं जो कि अभी चल रहे हैं। और जब भी मैं काम करती हूँ ना मुझे जल्दी जल्दी करना होता है या फिर सुबह का कोई भी काम होता है तो उस वक्त मैं गाने लगा देती हूँ तो मेरा काम जल्दी से हो जाता है। सुनती जाती हूँ, काम करते जाती हूँ तो हो जाता है जल्दी से। और अकेले क्लीनिंग करना अपने आप में बहुत ही बड़ा काम होता है क्योंकि हमें खुद को नीचे उतरना, फिर सारा सामान ऊपर से नीचे रखना, वापस चढ़ना उतरना चढ़ना, उसमें काफ़ी सारा टाइम चला जाता है और काफ़ी टाइम लग जाता है उसे क्लीनिंग करने में। लेकिन क्या करें, अगर नहीं है तो किसी को बुला भी नहीं सकते हैं और जो अकेले हैं उनको करना ही पड़ता है। बहुत सारी औरतें ऐसा करती है जैसे मैं करती हूँ क्योंकि मेरे यहाँ पर दोनों बच्चे छोटे हैं, हस्बैंड चले जाते हैं सुबह सुबह और मैं घर पे अकेली हूँ, तो उस वजह से। और यहाँ पर मैं फिर से ये रख रही हूँ कट्टा, उसमें काफ़ी सारा सामान पड़ा है जो भी काम में नहीं आता है, ऐसा लगता है ना कभी कभार काम में आने वाला होता है, तो वो मैंने सारा इसमें पैक करके रखा है। और अभी फ़ैन चालू था तो मैंने पहले फ़ैन बंद किया है क्योंकि मुझे कोई रिस्क नहीं चाहिए। मैं मेरे सिस्टर के साथ भी ऐसा हो चुका है एक बार। वो आ, मतलब कपड़े सुखा रही थी तो उसका आ, सर पे ऐसे लग गया था फ़ैन से। तो मैं जब भी आ, कोई काम करती हूँ जैसे ऊपर चढ़ना हो तो मैं पहले फ़ैन बंद करती हूँ। मुझे मतलब काफ़ी ज़्यादा डर लगता है क्योंकि घर पे अकेली रहती हूँ अगर कुछ हो जाए तो बच्चे फिर काफ़ी ज़्यादा रोते हैं। अगर मैं ऐसा भी बोल दूँ ना बच्चों को कि मैं मर जाऊँगी तो वो काफ़ी ज़्यादा रोने लग जाती है दोनों। तो मैं नहीं चाहती कि ऐसा कुछ हो। तो देखिए यहाँ पर मैंने क्लीनिंग कर दी है और जो भी सारा सामान था वो फिर से मैं एडजस्ट करके सारा रख दूँगी। और टीना का झूला भी मैंने अभी खोल दिया है तो वो भी मैंने ऊपर रख दूँगी ताकि वो बार बार बीच में ना आए। पहले नीचे ही पड़ा था, अभी मैंने थोड़ा दिन पहले ही रखा था तो अभी फिर से उसको बाँध के रखना पड़ेगा क्योंकि मैंने पहले ऐसे ही रखा था तो वो ऐसे जब भी कोई सामान लेते तो नीचे आ जाता है लकड़ा तो अभी मैं उसको बाँध के फिर रखूँगी। और इस वाली थैली में टीना वीरू के स्कूल के जो बुक्स हैं वो पड़े हैं, जो कि टीचर ने दे तो दिए लेकिन कभी यूज़ में लिए नहीं है। पता नहीं इतना क्यों देते हैं, कुछ भी समझ में नहीं आता। इतने छोटे बच्चों की कम सात सात आठ आठ बुक्स देते हैं और यूज़ में लेते भी नहीं है। अभी तक इसको एक बार भी नहीं मंगवाया है, तो ऐसे ही पड़े हैं। और ये चप्पल है जो कि वीरू की लाई हुई है और टीना ने तो अपनी पहन ली है, लेकिन वीरू के पास ऑलरेडी तीन चप्पल है तो उसकी वजह से उसका नहीं निकाला है बाहर। जब गांव जाएंगे तब निकालेंगे। और यहाँ पर मैं रस्सी ढूंढ रही थी क्योंकि मुझे इसको बांधना था, ये बार बार नीचे आ जाता है उसकी वजह से। तो चलिए यहाँ पर सारा सामान सेट हो गया है, अभी थोड़ा टीना को देख लेते हैं। तो ये देखो यहाँ पर मैं काम कर रही थी और इसको ये मिल गया, तो इसको इसने पूरा ख़राब करके छोड़ दिया है आज, क्योंकि ये चल नहीं रहा था तो ये क्या कर रही थी ना, उसको ऐसे मार रही थी ज़मीन पे, तो वो ख़राब हो गया है। और अभी मैं बोल रही हूँ ना, सच में इतनी तकलीफ़ हो रही है मुझे वॉइस ओवर करने में, मतलब मेरा गला इतना सूख रहा है ना बोलते बोलते, ऐसा लग रहा है मैं एकदम से चुप हो जाऊँ। और ये देखिए इतना सारा कचरा हुआ है, मैं झाड़ू से फटाफट से सारा क्लीनिंग कर दूँगी और फिर बाद में मैं पोछा लगाऊंगी। और अभी तक थोड़ा बहुत काम भी है, घर मतलब जो भी कपड़े वगैरह धोने हैं तो मैं वो बाद में धोऊंगी। अभी पहले झाड़ू लगा देती हूँ ताकि थोड़ा रूम क्लीन दिखे, अगर कोई आ भी जाए ना तो अच्छा दिखे। और देखो टीना हमेशा ऐसे ही करती है, वो या तो मशीन पे जाके बैठ जाती हैं या फिर पलंग के जो डंडे हैं उन पे जाके बैठ जाती हैं, जो पिलो है उसे नीचे रख के ऐसे। तो चलिए जल्दी से झाड़ू लगा देती हूँ।
और यहाँ पर देखिए आप मैंने पहले अलमा अलमीरा का जो दरवाज़ा था वो मैंने इधर रखा था खिड़की की साइड में, लेकिन अभी मैंने इसका जगह चेंज कर लिया है और अभी सारा सामान भी अच्छे से आ रहा है, नीचे गिरेगा भी नहीं। और काफ़ी लोग मुझे बोले थे कि इधर मत रखो तो मैंने अभी इधर दूसरी साइड में कर लिया है। और अभी फिर से मैं आ गई हूँ किचन में क्योंकि क्लीनिंग का ऊपर का जो था वो मैंने क्लीन कर दिया है। और अभी मुझे जल्दी से रोटी बनानी है, फिर बाद में मुझे वीरू को भी स्कूल लेने जाना है, तो उसके बीच में मुझे नहाना भी है, कपड़े भी धोने हैं, तो मैं पहले जल्दी से रोटी बना दूँगी और बाकी का जो भी क्लीनिंग है वो मैं कल करूँगी क्योंकि काफ़ी ज़्यादा मैं थक चुकी हूँ। और यहाँ पर मैंने अपने लिए गर्म पानी भी रखा है जो कि मेरे लिए और टीना के लिए दोनों के लिए काम आ जाएगा। और मैं हमेशा गर्म पानी से नहाती हूँ, मुझे ठंडे पानी से नहाने की आदत नहीं है। जब भी मैं ठंडा पानी ना उससे नहाती ना तो मैं जल्दी से बीमार हो जाती हूँ। तो मैं कोशिश करती हूँ हमेशा गर्म पानी ही करके नहाऊँ। और मेरी तो हिम्मत ही नहीं होती सर्दी में ठंडे पानी से नहाने की। और मेरे हस्बैंड है जो कि हमेशा ठंडे पानी से नहाते हैं और मैं उनको बोलती हूँ कि मैं गर्म पानी रख दूँगी, लेकिन वो फिर भी बोलते हैं नहीं मुझे ठंडे पानी से ही करना है। तो पता नहीं वो कैसे कर लेते, मेरे से तो बिल्कुल नहीं होता है, लेकिन फिर भी मैं इतनी बीमार होती हूँ गर्म पानी से नहाने के बाद में भी, और वो ठंडे पानी से नहाते फिर भी बीमार नहीं होते। तो खाना मैंने बना दिया था और नहा के आ गई हूँ। तो आज मैंने बाल धोए थे। मेरे हस्बैंड बोलते हैं तुम हफ्ते में हफ्ते में कितनी बार बाल धोती हो? तो मैंने उनको बोला कि मैं दो बार धोती हूँ। तो बोलते तब भी, मैंने कहा क्या, तो क्या बोलती इतने टाइम से क्यों धोती हूँ, रोज़ बाल धोने चाहिए। लेकिन अभी उनको कौन बताए कि हमारे बाल बड़े होते हैं और हम रोज़ नहीं धो पाते हैं, और मतलब बाल गिरते भी बहुत ज़्यादा है जब धोते हैं तो उसकी वजह से। लेकिन वो उनको लगता है कि हमेशा रोज़ बाल धोने चाहिए। तो यहाँ पर मैं अपने बाल सुखा रही हूँ और मुझे थोड़ा जल्दी था इसलिए मैं ऐसे सुखा रही हूँ, वरना मैं ऐसे नहीं सुखाती हूँ। मैं हमेशा उसमें टावल वगैरह लपेट के रख देती हूँ, तो जब सूखते हैं तो बाद में मैं उन्हें कंघा वगैरह करके सही से सेट कर देती हूँ। लेकिन आज मुझे जाना था वीरू को लेने के लिए, टाइम हो चुका था, तो मैं जल्दी जल्दी से बाल अपने बना रही थी। और मैंने अपने बाल जो थे वो सिर्फ ऊपर ऊपर से बनाए थे क्योंकि अभी काफ़ी गीले बाल थे और मैं जब और जब मैं बाल बना रही थी ना तो पूरे कंघी में पूरे ऐसे बाल बाल आ रहे थे, काफ़ी ज़्यादा बाल टूट रहे थे। तो मैंने क्या किया, फिर ऊपर ऊपर से बस हल्के हल्के से बाल लेके उनको कंघा किया ताकि ऊपर के बाल थोड़े ठीक लगे, अंदर के कोई नहीं देखता है। भाई अभी क्या करें, अभी जल्दी जाना भी था, उनको लेके भी आना था और फिर अगर नहीं जाते टाइम पे तो फिर टीचर का फ़ोन भी आ जाता है और सुबह जल्दी छोड़ते हैं तो फिर टीचर भी बोलते हैं ना कि सुबह जल्दी आते हैं और दोपहर के टाइम में आती नहीं है और छोटी है और काफ़ी ज़्यादा वो शरारती भी है तो वो क्या करती है, भागने लग जाती हैं तो फिर उनको भी संभालना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो फिर मैं क्या करती हूँ, बारह बजे फिक्स निकल जाती हूँ, दस मिनट टीचर वहाँ पे रुकते हैं, तब तक मैं उसको लेके आ जाती हूँ। तो आज भी हस्बैंड ने अचानक से बोला था तो फिर मैंने कहा ठीक है मैं लेके आ ही जाती हूँ। तो फिर क्या था, मैं यहाँ पे रेडी होके आ गई हूँ, सारी लाइटें वगैरह बंद कर दी हैं तो अभी मैं जाऊँगी और वीरू को लेके आऊँगी और टीना यहाँ पर रेडी होके बाहर आ गई हैं। तो चलिए जल्दी से उसको लेके आ जाती हूँ और यहाँ पर मैं वीरू को लेके आ गई थी और अभी उसका फंक्शन, एनुअल फंक्शन है स्कूल में, तो यहाँ पर ये डांस की प्रैक्टिस कर रही हैं। तो चलिए वीडियो को यही एंड करूँगी और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and good night.